इस साथ में एक और उस और की टैग को आपने इतना सराया आपने इतना अप्रिशेट किया उसके लिए थांक्यू सो मच और नया कुछ बुक लिखने का मन करता है और बहुत सारी रेमेडीज आपके तरफ पहुचाने का मन करता है क्योंकि आप उतने ही प्यार से उतने ही नॉलेज के साथ उसे लेते हो और हर चीज फॉलू करते हो तो येस आपकी नई जो बुक मैंने जल्दी डाउनलोड करनी है आपको वो है Mystery of Planets 24 इसका नाम है और इसका नाम है राशी रहस्य ये बहुत इजी वे है आपको हर चीज का सुलूशन देगा अब हर चीज का सुलूशन कैसे मिलेगा पहले से छूटा सा एक हाट ली एक मिनिट में आपको बताऊंगी कि क्यों मुझे लिखने का मन किया इस बुक को इसी बुक को लिखने का मन मेरा क्यों किया वो बताना मुझे आपके लिए बहुत जरूरी है कि बहुत सारी बाते ऐसी थी जो मैंने आपको आणदी जिपनाची गुरु के लिए इसमें बताई थी आणदी जिपनाची गुरु के लिए हमें इंग्लिश में भी आवले बले और मराथन में भी आवले तो बहुत सारे लोग ऐसे थे कि शीतिल हिंदी में कैसे हम लोग इसे पढ़ सकते हैं तो हर लैंग्वेज में वो पब्लिश करना थोड़ा मुझे डिफिकेट लग रहा था बट वो उसे easy कैसे बनाना है और आप लोगों के पास कितने जल से जल मुझे remedies पहुचानी हैं इस पर मैंने walk out चुरू किया और ये राशी रहस्या मतलब इसमें इतने सारे secrets दड़े हुए हैं जो आपके life में इतने सारे changes लेके आने वाले हैं आप भी believe me कर सकते हो आप जो मुझे देखते हो अपग्रेडेड देखते हो फिर मैं पहले स्टॉक जो करती मैं नियुम लॉजिस्ट हूँ मैं वास्तू एक्सपोर्ट हूँ अभी मैं author बन गी हूँ मैं motivational speaker बन गी हूँ तो यह सब कैसे possible है जब मैं अपना लग साथ में रखते हूँ जो मैं remedies आप लोगों के साथ शेयर करते हूँ पहले आपको तो पता है कि मैं खुद के family, friends and खुद के ऊपर पहले apply करते हूँ जो भी अंद्राज में आप लोगों के साथ शेयर करते हूँ वो पहले मैं यूज जब मुझे रजल्ट आते हैं जब मुझे उस पर confident आता है तभी तो वह आप लोगों के साथ शेयर करते हूँ तो क्या है secret इस बुक में आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कि इस बुक में secret actually क्या है what is the secret in राशी रहस्य देखिये राशियों के बारे में जब मैं आपको बताना चाहूंगी तो इतनी सारी बाते हैं कि explain करना कभी-कभी difficult होता था तो फिर मैंने सोचा कि चलिए क्यों ना इसे इकटा कर लिए एक ही जगह पे और मैं आप लोगों के पास पहुँचाने में easy ways में ढूंदूंगी तो बारा राशियों के स्वामी कोन है राशियों का प्रभाव क्या होता है बहुत बार हम लोग बचपन में हमारे बॉर्डेट के हिसाब से हमारी राशियी fix हो जाती है कि मैं मगर राश का हूँ, मैं सीह राश की हूँ, मैं मीन राश की हूँ तो राशी के हिसाब से future predict करना easy हो जाता है numbers के hesaap से उतना ही easy होता है, जितना राशियों के hesaap से भी predict करना easy हो जाता है ग्रहों की disha हमारे life में बहुत सारे changes लेकर आती है तो उन ग्रहों को, दिशां को कैसे हमें जानना है कि मीरी राशी के hesaap से, मेरी राशी कौन से घर में बैटी हुई है कहां से मुझे एफेक्ट हो सकता है अगर बहुत बार ऐसे होता है कि राशी के इसाफते अगर आप देखोगे तो बहुत बार ऐसे होता है कि मुझे स्टोन पहनना तो है राशी के इसाफते मुझे रतने तो पहनने है बट समझ में नहीं आ रहा है तो इसके ल ज्रहों ऑर रतनों की उपचार पद्धथी मैं आमको दिये ग्रोहों को भुतसे बहुत बार ऐसे होता है कि जो रतन 우ह हम लोग पहन रहे हैं वह में सूटेबल है या नहीं है नहीं है तो उससे करने की ज़रु पर बहुत बार हम लोग उसे अक्टिवेट करते ही नहीं है तो उसे activate कैसे करना है यह मैंने इस book में दिया है कौन सी राशी को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है कुछ से मैं कुछ भी बोल दो relationship खराव करो तो उसी लिए मैं आने आपको यहाँ पर एक छोड़ी सी hint दिये कि इस राशी वाले लोगों को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है तो अपने गुस्से पर आप control कर सकते हो बहुंदार ऐसे होता है कि समझ नहीं आ रहा है immediate solution कैसे ले तो यह राशी के अनुसार हर राशी के अनुसार एक मंत्र होता है जिस मंत्र के उच्छारन से आप आपकी problem सॉट आउट कर सकते हो अभी के लिए immediate business पे हमें उसमें solution मिल सकता है तो राशी के अनुसार मंत्र बहुत ज़रुवी होता है हर राशी हर नमबर के हिसाब से अफक को तो पता है नमबर से खेलने की मिझे ॕहादत है राशी की छानवीन खारना भी मेरी आदत है वन आफ दर आशी ऐसी है कि जो बस तैंसे इखटा करके खर्चे नहीं करती है भले वो चार साल एकी ट्राउजर और एकी शर्ट पनेंगे बट नए कपड़े नहीं करेंगे यह जो गुंड यह जो सुभावे राशी का यह मैंने यहां पर प्रजेंट किया है वो बदलना तो व्यवाहिक जीवन के लिए राशी कितनी माट करती है यह भी तो मैंने इसमें दिया है पती पत्नी कैसे माचिबल होते है राशी के इसाब से यह भी होता है बहुत बार हम लोग पुंडली देखते ही नहीं काफी बार हम लोग लव मारेज में पुंडली देखते ही नही तो राशियों के अनिसार अगर आपकी गलत राशी के साथ दोस्ती है गलत राशियों के साथ आपका आचप है तो यस डेफिनेटली आपको यहाँ पर डिस्टिबन्स आ सकते है तो दोस्ती भी थोड़ी सी सोच समझ के करने चाहिए आपका दोस्त कौन है आपका दुश्मन कौन है यह भी सीक्रेट मैंने इस बुक में दिया है संतान सुथ बहुत बार में काफी सारे लोगों से आस्टो नियुमिलोजी आस्टोलोजी मिलती है काफी सारे सीटी काफी सारे कंट्रीज में यह प्रॉब्लम है कि कौन सी राशी के हिसाफ से कुछ ऐसी चीज़े अगर कर ले तो संतान सुथ की प्राप्ति होती है बीबी वन आफ दो मोस्ट इंपॉर्टन तिंग लेगे लाइफ में एज्ट्यूकेशन उसके बाद में करियर करियर के बाद में शादी चादी के बाद में बच्चे फिर बच्चो वा करियर यह सरकल तो इस तर्कल बोहत प्रॉपर बेदाने के लिए काफी सारे रहस्य आपको राशी रहस्य मतलब इस बुक में मिलने वाले हैं इस बुक की खासियत यह है कि इस बुक में भी जैसे आपको बता है कि आनंदी जिवनाची गुरु किली जो थी उसमें मैंने 72 प्रॉब्लम्स पे सोलुशन दिये ते सेम यह मैंने इसमें भी 72 करियर भी चॉइस कर लेता है बढ़ उसमें भी गलत जाने के व्राइट ट्रांसिस होता है तो राशी के अनुसार कौन सा करियर आपके लिए सूटेबल है यह भी मैंने इस लुक में दिया है कूट-कूट के सिक्रेट भरे हैं आप बोल सकते हो राशी के अनुसार आपको जो बहुत जरूरी है कि कौन से बिजनस में सफलता मिलेगे मा की ममता दी है खुशी परिवार की खुशिया कैसे मिलनी चाहिए वो दी है बच्चों के स्वभाव भी दिये हैं बहुत सारे बच्चों बहुत अच्छा होते हैं मतलब लाइक इतना स्टड़ी करते हैं इतने कुछ उपाइमें दिये हैं इस राशी के भी मैंने नमबर यहां पर दिये हैं इस राशी का भी मैंने सीक्रेट यहां पर दिया है सच्छे प्रेमी बहुत भारते होता है मैं हमेशा बोलती हूँ कि प्यार मतलब रिस्क होता है रिस्क नहीं तो इश्क नहीं तो उस रिस्क को कैसे हैंगल करें वो जो रिस्क तो मैंने ले लिये इवन मेरा भी तो मेरे पास क्या solution है तो राशी के अनुसार क्या मुझे को suitable है या नहीं है कौन सी राश्या बहुत सारी खुशिया लेके आती है हमारे जीवन में कौन सी राश्यों में सब्सक्राइब के भरा ये भी सिक्रेट मैंने दिया है और आज यू नो आम इस टॉक ब्रोकर आम इस टॉक ट्रेनर तो जो 17 साल का स्टॉक मार्केट का experience है वो मैंने दिया है कि राश्यों के अनुसार कौन सा शेयर आपको फरीदना चाहिए ग्रहों को अधार पे कैसे होता है शेयर मार्केट शेयर मार्केट पे विक्री और मतलब बाइंग और सेलिंग वो भी सीधा असर करती है कि 17 साल की जो study थी तो कोई भी problem आता है अगर आप लोगों का कोई भी challenge मेरे सामने आता है और जो मैं आपको solution देती हूँ तो मेरे पास हर एक का डाइरी बना हुआ होता है हर एक का portfolio बना होता है और मैं हमका follow up लेते रहती हूँ कि आपके challenges जो थे वो sort out हुए या नहीं करते हैं तो वो क्यों न हो पाई और अलग remedy क्या से हो गई यह सारा जब नोट दाउन किया था और यहीं सारा नोट दाउन जो किया है वो इसी बुक में इसी बुक में आपको मिलेगा mystery of planet राशी रहत्या अब बात आती है इसे खरीब है कैसे इसे हमें मिलेगा कैसे इसको easily ह हम लोग कैसे अचीव कर सकते हैं तो यह गाईज इसे भी अचीव करना बहुत सिंपल है इसे अचीव करने के लिए आपको बहुत जादा मेनत नहीं करने पड़ेगी क्योंकि सारी मेनत मैंने अल्रेडी कर ली है आपको बस Amazon पर जाना है जैसे ही आप Amazon पर जाओगे आपको बस शीतल बाखरे बुक्स यह आ जाएगा शीतल बाखरे बुक्स फिर उसके बाद में आपको यहां पर मिलेगा अभी फिलालम ने 10% की छूट यहां पर दे रखती है और वो भी 11 जुलेट तक आपको मिलेगी और जब आप इसको ओपिन करोगे क्लिक करोगे तो यह आपको यहां पर पेपर कवर मतलब आपके घर में सबसे अच्छी बात है कि यह प्रिंट होके आएगा आपको इसे ऑनलाइन किंडल पर पढ़ने की ज़रूरत में है एक बार आप इसे ओड़े करोगे यह आपके घर पर आएगा और आप इसे शांती से पढ़ सकते हो यह सारी प्र की बुक और सच करोगे तो यह काफी सारे बुक्स आपको मिलेंगे राशी रहस्य मिलेगा उसके बाद में इंग्लिश में मास्टर की टू अप हापी लाइफ मतलब आनंदी जी उपनाची गूरू के लिए आपको यहां पर इजीली अवलेबल हो जाएगा आनंदी जी उप इतना इसी आपको कोई भी बुक आपको और करनी है तो बस क्लिक करिए आपको बस यहां पे चोटा सा प्यमेंट करना है आपके घर में विद्प्रिंट आजाएगा इससे बहतर और कोई आप्शन में आपके लिए लाही नहीं सकती थी आपके सारे चैलेंज़स चितने भी आपके चैलेंजस है आज की डेट में छोटा सा उपाय करके साटव रो इसन जल्दी आप फ़ॉलो करोगे जितने जल्दी इससे इंप्लिमेंट करना शुरू करोगे उतने जल्दी आपके प्रॉब्लम साट होना शुरू हो जाएगा अभी इस लिंक को ⋅ Babylone link को, मैं इसी वीडियो में डालूंगी और आप बस easily इसे भाई करके फड़ सकते हूँ Thank You Guys, आपने इतना प्यार दिया है इस प्यार के लिए और मैं जितना मेरे से हो सकता है में देने की पोशिष करूंगी जितना हो सकता है, मैं और नए बुक्स अप्लाइ करूंगी, और नए रेमिडीज आपके सामने तरजन करनी की जल से जल सोचिश करूंगी, थैंक्यू गरेंगी.